आईए अम समझते हैं कि आखिर ये पीच लेवल क्या होता है हमारी शरीर को देखते समय ऐसे कई संकेत होते हैं जो कोशिकाओं और सेल्स को ठीक से काप करने में मदद करते हैं जैसे हाइडरेशन लेवल, शरीर का तापपान, पोशक तथों की उपलबता और पीच का स्तर पीच का मतलब होता है पुटेंशल और हाइडरोजन हमारे शरीर का पीच लेवल बताता है कि हमारा शरीर कितना आसिडिक और कितना अलकलाईज है हमारे शरीर को एक बहुत संकीन pH range के भीतर संचारत करने के लिए design किया गया है हमारे शरीर के लिए आदर्श pH थोड़ा शारे है जो की 7.30 से 7.45 के range में है pH का scale 0 से 14 तक का होता है 7 से अधिक का pH शारी करन alkalized है और 7 से कम का pH अमलिय असिडिक है और यदि आपके शरीर का pH स्तर 7 है तो वह neutral माना जाता है आसान शब्दों में कहा जाए तो यदि आपका pH स्तर 0 से 6 के range में है तो आपका शरीर acidic है और यदि pH का स्तर 7 है तो वह neutral है और यदि 7 से 14 के range में है तो आपका शरीर शार या alkaline है आज की इस वीडियो में बस इतना है यदि आपको यह वीडियो सहायक और जानकारी पून लगा है तो इस चानल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपनी फ्रेंड्स और फैमली के साथ भी शेर करें यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद meet you next time until then stay happy and healthy